Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे रिगार्डिंग ethereum. ethereum में क्या-क्या चीज़ें हैं जो बन रही है, क्या चीज़ें हो रही हैं and why people should invest in Ethereum. इसके बारे में बहुत सारे लोगों की अपनी अलग-अलग राय है। बहुत सारे लोग ये बोलते हैं नहीं हमने ethereum में इन्वेस्ट नहीं करना, we are better off investing in other altcoins. Video start करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। Now when it comes to investing in cryptocurrency, आज के टाइम में बहुत सारे ऑप्शंस हम लोगों के पास हैं, बहुत सारे ऑल्ट कॉइन्स हैं, बहुत सारे टोकन्स हैं जो मार्केट में अवेलेबल है डिफरेंट प्राइसेस। बट यहाँ पे अगर हम बात करें ethereum की, why everyone should invest in Ethereum and क्या चीज़ें हैं जो ethereum में हो रही हैं, उसके बारे में अगर बात करेंगे तो बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट्स यहाँ पे आपको सामने नजर आएंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें बिटकॉइन एंड ethereum, दो ऐसे crypto हैं विच एक्चुअली डिसाइड कि नेक्स्ट मूव क्या होगा मार्केट का। Bitcoin which is on the top of the list, यहाँ पे मार्केट कैप की हम लोग बात कर रहे हैं, बिटकॉइन का कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ता है इन ऑल the alt coins. उसी के साथ अगर हम यहाँ पे बात करें ethereum की, ethereum का भी इंपैक्ट अच्छा खासा पड़ता है, ये हम सब लोग जानते हैं। बट क्या चीज़ें हैं ethereum में which makes it different from other altcoins and क्यों ethereum का प्राइस आगे जाके सर्ज हो सकता है, इसके बारे में बात करते हैं। चलते हैं कॉइन जी को ऐप में एक बार मार्केट का हाल देख लेते हैं, उसके बाद बात करते हैं रिगार्डिंग ethereum, क्या होता आ रहा है फ्रॉम the past, क्या आगे एक्सपेक्टेड है फ्रॉम ethereum एंड कहां तक इसका प्राइस जो है वो जा सकता है। तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया है कॉइन जी को ऐप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is down 0.3%, BTC is down 0.3%, ETH is down 0.1%। ETH की अगर हम यहाँ पे बात करें, करंट जो इसका प्राइस चल रहा है वो चल रहा है 1192 डॉलर्स। कल की डेट में इसने 1200 का अपना प्राइस जो है वो ब्रेक करा था। एंड अगर हम इसकी बात करें ऑफ लास्ट वन ईयर तो काफी यहाँ पे हमें फॉल देखने को मिला है in the price of Ethereum along with other cryptocurrencies as well. अगर इसके हम ऑल टाइम हाई की बात करें that was around 4800 dollars, वहां से डाउन है 75.6%, which is actually a big number. यहाँ पे अगर हम बात करें लास्ट वन ईयर से 67.3% डाउन है, लास्ट 60 डेज, लास्ट 30 डेज, 14 डेज, 7 डेज में सारी जगह ये नेगेटिव में चल रहा है। ETH का ETH merge हमने देखा था इस साल में, काफी लोगों को काफी उम्मीदें थी from Ethereum after ETH merge कि ये प्रूफ ऑफ स्टेक में जब आ रहा है तो इसमें क्या चीजें अलग होंगी, क्या इसमें GAS FEES रिड्यूस होगी, क्या सारी चीजें होंगी। Everything was in the market, assumption and speculation जो है वो चल रही थी। बट उसी के साथ साथ कहीं ना कहीं ये क्लियर कर दिया गया था पहले ही कि यहाँ पे GAS FEES में ज़्यादा चेंज हमें देखने को नहीं मिलेगा। People are waiting for ETH 2.0। ETH 2.0 के आने तक काफ़ी मीम्स हैं जो मार्केट में आ चुके हैं ऑलरेडी कि ETH 2.0 एक्चुअली में कब आएगा मार्केट में।
बट ये बताया गया काफी ऐसे अपग्रेड्स हैं before ETH 2.0 actually comes in the market. अब वो PGRADE कब तक होते हैं, ये बड़ा मेजर क्वेश्चन है इन ethereum. बट उसी के साथ साथ अगर हम बात करें फर्स्ट टू cryptocurrency, जो टॉप की दो cryptocurrencies है, काफी लोग ये बोलते हैं ethereum जो है वो बिटकॉइन को टेक ओवर कर सकता है because of these upgrade जो मार्केट में आ रहे हैं ethereum. बिटकॉइन के बारे में हम सब लोग जानते हैं कि उसमें ऐसा कोई मेजर अपडेट जो है सामने नहीं आ रहा, ना आएगा आगे जाके। बट ethereum में जहां पे PGRADE हो रहे हैं, people are actually liking it. अब ethereum की अगर हम यहाँ पे प्राइस की बात करें, प्राइस चार्ट्स की बात करें इनिशियल टाइम से, तो काफी अच्छा इसने मोमेंटम गेन करा था। काफी लोग इंटरेस्टेड रहे हैं ETH में बहुत टाइम से। तो साइड में आप यहाँ पे चार्ट में देख भी सकते हो, जब इनिशियल टाइम्स में ETH आया था तो काफी कम प्राइस का ये चल रहा था, अराउंड थर्टीन डॉलर्स के आसपास। उसके बाद इसने कहीं ना कहीं टच करा around fourteen hundred dollars and again ये नीचे डिक्लाइन हुआ, हंड्रेड डॉलर्स के आसपास भी आया था। पीपल वर स्पेकुलेटिंग कि क्या इसका प्राइस वापस इंक्रीज होगा नहीं होगा। Then it started to rally from the end of 2020। वहां से इसका प्राइस जो है वो इंक्रीज होता रहा। People started to buy Ethereum looking into the fundamentals, looking into क्या क्या चीजें इसमें बन रही है, क्या क्या डेवलपमेंट्स इसमें हो रही है। And currently people are still questioning कि ETH को हमने परचेज करना चाहिए नहीं करना चाहिए। करंट जो इसका प्राइस है that is a very lucrative price अगर हम ethereum की बात करें। जैसे इसमें कोई भी शक नहीं है, जहां पे मार्केट फॉल होने के चांसेस है वहां पे ETH के फॉल होने के चांसेस भी है। Where in people are speculating कि बीटीसी जो है वो ten thousand to thirteen thousand dollar जा सकता है, वहीं पे पीपल आर स्पेकुलेटिंग कि ethereum जो है वो सिक्स हंड्रेड डॉलर्स तक पहुंच सकता है। वो पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा दैट कंप्लीटली डिपेंड्स कि क्या बिटकॉइन बॉटम आउट ऑलरेडी कर चुका है, क्या करने वाला है। अब इसका स्पेसिफिक आंसर किसी के पास नहीं है। आज के टाइम में अगर आप किसी से बोलो कि आपको क्या लगता है, वो पर्सन अपनी अजम्पशन एंड स्पेकुलेशन आपको बता सकता है, but he can not be exactly true. अगर यहाँ पे अगर हम बात करें स्पेकुलेशन एंड अजम्पशन की एंड उसी के साथ बात करें कि कैसे हमने परचेज करना चाहिए बिफोर इवन कमिंग इनटू कि क्या क्या अपग्रेड्स इसमें होने वाले हैं इन द कमिंग ईयर्स, वहां पे कई लोग अजम्पशन एंड स्पेकुलेशन ये लगाते हैं कि Ethereum can be one of those cryptocurrency जो काफी अच्छे प्रॉफिट्स यहाँ पे अपने होल्डर्स को दे सकता है आगे जाके। Ethereum के अगर हम अपग्रेड्स की बात करें, because ETH merge आया था इन 2022 जिसमें हमने एक प्राइस चेंज जरूर देखने को मिला हमें। लास्ट वन ईयर का अगेन हम यहाँ पे चार्ट खोलें तो हम जानते हैं कि अगस्त के मंथ में यहाँ पे ETH merge जो है वो सामने आया था। वहां पे इसका प्राइस जो है काफी अच्छा यहाँ पे रैली करा था एंड उस रैली में काफी लोगों ने अच्छा खासा प्रॉफिट भी बनाया and it almost doubled from one thousand dollars to almost around two thousand dollars का तक ETH पहुंचा था। People were speculating a good return, but जितना वो एक्सपेक्ट कर रहे थे उतना रिटर्न उनको नहीं मिला फ्रॉम ETH merge. बट अब कौन कौन से PGRADE हैं जो ethereum में हमें आगे जाके देखने को मिल सकते हैं, ये बात करते हैं हम लोग। आते हैं इनकी वेबसाइट में, यहाँ पे आप देख सकते हो upgrading Ethereum to radical new heights and यहाँ पे बताया गया है regarding different stages of ETH।
यहाँ पे एडवांटेजेस भी बताए गए हैं, more scalable, more secure, more sustainable, and यहाँ पे इन चीज़ों में काम करा जा रहा है ethereum में, ये हम सब लोग जानते हैं। अगर हम ETH के सबसे पहले बात करें बीकॉन चेन की, वो ऑलरेडी लाइव था, मर्ज जो है वो लाइव हो चुका है। अब जो नेक्स्ट UPGRADE हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है which is sharding. Sharding will expand Ethereum's capability to store data and work harmoniously with L two to scale throughout and reduce network fees. अब ये जो नेटवर्क फीस के ऊपर जो काम हो रहा है, that is the best thing which can happen with Ethereum. आज की डेट में लोगों को E R C twenty tokens generally इसलिए नहीं पसंद क्योंकि वहाँ पे ट्रांजैक्शन फीस बहुत ज़्यादा लगती है, वहाँ पे ट्रांसफरिंग फीस बहुत ज़्यादा लगती है, एंड ये जो GAS FEES है ये रिड्यूस होने की बातें यहाँ पे चल रही है। अब ये कब तक एक्सपेक्टेड है, एस्टिमेट टाइम आप यहाँ पे देख सकते हो अराउंड 2023 या 24 तक ये सामने आ जाएगा, and it is good for Ethereum. अब ये क्यों अच्छा है फॉर ethereum एंड क्या एडवांटेजेस है इस टाइम ड्यूरेशन के? जहां पे हम लोग जानते हैं Bitcoin Halving जो कि है शेड्यूल इन 2024, वहीं पे अगर ethereum जो है नेक्स्ट UPGRADE लेकर आता है जहां पे उसकी फीस रिड्यूस होती है, we can very well see a demand increasing in Ethereum. वहीं पे जहां पे डिमांड इंक्रीज होगी वहीं पे हम प्राइस भी इंपैक्ट देख सकते हैं ethereum में। काफी डैप्स ऑलरेडी बिल्ड हो चुके हैं ethereum में, काफी लोग चाहते हैं कि वो आए ethereum चेन में। The only problem is the gas fees जो कि हम रिड्यूस होते हुए देख सकते हैं इन दी नेक्स्ट UPGRADE. अब वो UPGRADE कब तक सामने आता है, कोई स्पेसिफिक डेट अभी तक तो सामने नहीं आई है, बट जैसे कि हमने आपको दिखाया एक एस्टिमेटेड टाइम यहाँ पे दे रखा है 2023 एंड 24। जैसे कि हम बोल रहे हैं ये अच्छा टाइम है जहां पे ये UPGRADE सामने आ रहा है। अगर वो UPGRADE आता है in the second half of 24, वो भी कहीं ना कहीं एक एडवांटेज प्ले करेगा फॉर ethereum, क्योंकि जैसे हम लोग जानते हैं Bitcoin Halving के बाद 6-8 महीने बाद एक इंपैक्ट देखने को मिलता है in the market according to the price of the cryptocurrency. Price में जंप देखने को मिलता है, उसी के साथ ये UPGRADE जो है वो बहुत हेल्प कर सकता है ethereum को to get in those levels जहां पे हम लोग अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल सके फ्रॉम ethereum. यस, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। आज के टाइम में जहां पे लोग नर्वस हैं, people are frightened from cryptocurrency, लोग देख रहे हैं कि आप कौन सी नेगेटिव न्यूज सामने आती है, फड काफी ज्यादा फैला हुआ है मार्केट में, उसी के साथ साथ लूना का क्रैश, एफ टी एक्स का क्रैश, ये सारी नेगेटिव न्यूज ऑलरेडी आ चुकी है। बट ethereum में क्या वो पावर है टू गेट एन UPGRADE, उसी के साथ can it survive till the next Bitcoin halving? The answer is yes. अगर मार्केट में ethereum को कुछ होता है तो ये बहुत बड़ा इंपैक्ट छोड़ेगा crypto मार्केट में। So thinking negative about Ethereum is thinking negative about cryptocurrency. वहीं पे अगर ethereum में UPGRADE आता है एंड वहीं पे Bitcoin Halving आती है, बहुत इजीली हम लोग इसका प्राइस जंप देख सकते हैं। ऑल टाइम हाई तो बहुत इजीली ethereum ब्रेक कर सकता है। That is why people are buying Ethereum. Ethereum and Bitcoin दो ऐसे crypto हैं जो हर किसी के पोर्टफोलियो में आज के टाइम में होने चाहिए। ये हम बहुत टाइम से आपको बोलते आ रहे हैं। The reasons are very simple. बहुत टाइम से वो हैं, उन्होंने अप्स एंड डाउन देखा है crypto मार्केट का, उनके अकॉर्डिंगली मार्केट मूवमेंट होती है। तो yes, why not purchase those two crypto. जब हम ऑल्ट कॉइन्स परचेज करते हैं तो हम देखते हैं यार thirty x, forty x, fifty x returns.
बट जहाँ पे हम ethereum एंड बिटकॉइन परचेज करते हैं वहाँ पे हम देखते हैं एक peace of mind, and peace of mind is very important when you are invested in crypto market. अगर आपने पैसा लगा रखा है इन दी मार्केट, चाहे वो कितना भी पैसा हो, आई एम श्योर आप बार बार जाके उसका प्राइस चेक करते हो, आप बार बार जाके अपनी इन्वेस्टमेंट चेक करते हो। But to be out of that zone जहां पे आप कंफर्टेबल नहीं हो, is when you are invested in these two top crypto currencies. ये दो क्रिप्टोज में जो भी मार्केट में मूवमेंट होता है, फ्लक्चुएशन होता है, वो होता है, प्राइस डिक्लाइन होता है, बिल्कुल होता है। बट जब यहाँ पे प्राइस जंप की बात आती है तो इन दोनों में इंपैक्ट सबसे पहले नजर आता है, and that is what we all want. जहां पे हम प्रॉफिट्स की बात करते हैं वहां पे हम ये सब जानते हैं कि यस, ये दो क्रिप्टोज हमें वो प्रॉफिट दे सकते हैं आगे जाके, जहां पे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं अच्छे खासे रिटर्न्स। क्या आप लोगों के पास ethereum है? क्या सोचते हो आप लोग रिगार्डिंग ethereum? क्या आपके price targets हैं? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। विद that said guys, आज का वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.